नमस्कार मैं सियार्जे और आप देख रहे हैं दे टेक्निकल टेर्डमेंट तो आज लेकर कैया हूँ एक और वीडियो एक दर्सक ने भी बोला था कि सोफा है उसके बारे में वीडियो बनाई है तो ये मेरे पास आज एक सोफा की ड्रोइंग है तो आज बात करेंगे सोफा की ड्रोइंग है वो उसको समझना और सोफे को कैसे बनाया जाता है उसका सही तरीका क्या है वो भी मैं आपको वीडियो में बताऊंगा तो वीडियो है वो आप अगर पुरा देखेंगे तो आपको भी जब सोफा बनाना होगा तो कभी आपको कोई दिकत नहीं आएगी और जो इस सोफे में है क्योंकि सोफा है उसकी सीट की जो हाइट है उसकी हैंडल की हाइट है उसकी बैक की हाइट है ये सब चीजे हैं वो बिल्कुल एक साइज में लेनी होती है क्योंकि इसमें हम बहुत ज्यादा है वो फेर बदल नहीं कर सकते हैं तो कितना फेर बदल कितना चेंज इसमें कर सकते हैं कितनी छोटी बड़ी हाइट है वो ले सकते हैं यह सब चीजे मैं आपको बताने वाला हूँ तो वीडियो में बने रही है पुरा देखे है वो मैं पीछे भी काफी वीडियो बना चुका हूँ और आगे भी इस तरह की वीडियो आपको मिलते रहेंगे तो ड्रोइंग को समझना हो तो वीडियो जरूर देखें और चेनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि आपको वीडियो है वो जैसे ही बनाए तब नोटिफिक चलते हैं आज की ड्रोइंग और सोफे की जनकरी तो चलिए अभी चलते हैं वीडियो में देखें यह जो है हमारा सोफा है यह आप देख रहे हैं यह फोटो में पूरा तो फोटो में आप देख रहे हैं कोई बहुत ज्यादा है वो complicated सोफा नहीं है सीधा सा सिंपल सा है ले डीप कितनी हाइट इसका जो हैंडल है उसकी क्या हाइट होनी चाहिए और इसकी बैक की क्या हाइट होनी चाहिए और यह पार्ट्स हैं यह अलग-लग करके किस तरह से इसको आपस में जोड़ा जाता है तब जाके यह सोफा तयार होता है तो यह जो जानकारी है वो जो बेसिक जानकरी है वो आपको पता होनी बहुत जरूरी है अगर वो नहीं पता हुई तो फिर आप सोफा नहीं बना सकते क्योंकि sofa का काम है वो एक अलग तरह काम है अच्छे से अच्छा मिस्त्री है अगर वो भी sofa बनाने अगर देना जिसने पहले sofa का काम नहीं किया है तो वो भी sofa नहीं बना पाएगा क्योंकि सोफे की जो basic जानकरी है वो बहुत जरूरी है तो मैं आपको सबसे पहले बताता हूँ देखें इसका ये plan है ये elevation है और ये इसका side view है ये आप तीनों चीज देख रहे हैं लेकिन सबसे पहले plan में देखिए plan में जो सोफाय ये है total आप देखेंगे 2050 प्लस 100 का handle इधर है 100 का handle इधर है तो total ये हो गया बाइस सो पचास और अंदर से अंदर है अठारा सो पचास यानि अठारा सो पचास की इसकी जो seat है वो अंदर अंदर ये वाले seat यहां से लेके यहां तक जो है ये अठारा सो पचास है ये चीज आप समझ गए अब ये जो अठारा सो पचास है ये है थ्री सीटर सोफा अब बेसिक जानकारी जो जरूरी है वो ये है कि एक seat के लिए 600 mm यानि दो फिट की जगे हमको seat के लिए चाहिए होती है दो फिट, दो फिट, दो फिट यानि चैप्यट अगÝ ठी सीटर सोफा मना रहे है तो छेप्यट जगए होनी चाहिए टो सीटर बनाने जा रहे है तो येवाली च्यार पिट जगए होनी चाहिए यानि बारा सो एमइम छे यानि ऐरा सो एमेम और ऑगर सिंगल सीटर है तो 600 से 600 की जगे अपने को चाहिए अब रहे गई यहां से यहां तक इसकी है वो डीप जो सोफा की डीप है वो देखे अब इसमें दिया हुआ है पांसो पिछेतर और पचीस ही आगे आप देख रहे हैं यह इसका हैंडल 25 mm बाहर निकला हुआ यह हैंडल के लिए दिया सीट इसकी पिछे है 25 mm यानि यह लाइन आप देख रहे हैं यह 25 mm पिछे हैंडल 25 mm बाहर निकला हुआ है तो टोटल मिला के यह हो गई 600 तो इससे बेसिक जो चीज है वो यह हो गई कि 600 भाई 600 की सीट यहां बैठने के लिए सोफा की होनी चाहिए उसके बाद में पीछे की बैक अब ब डबल बैक बनी हुए डबल बैक एक तो यह आप देख रहे हैं और एक पीछे की यह देख रहे हैं यानि यह टोटल 200 है सो की सो की इसमें है यह जो आप देख रहे हैं यह जो बना हुआ है अलगलग पार्ट इसका यानि गोला जो बना हुआ है यह वाला यहां तक इसका 100 mm ह यह जो सीधी वाली बैग देख रहे हैं यह है अब यह दोनों चीजे है 100 mm का यह फोम है यह 100 की तो हमको पीछे बैग यह तो पलाई में यह लकडी में बन जाएगी और यह वाला फोम का इसा यह फोम में बनेगा तो हमको जो बनाना होता है मिस्त्री को जो बनाना होता है धांचा वो सिर्फ यह वाला ही बनाएगा यह वाला जो लाइनिंग करेगा फोम लगाएगा कपड़ा लगाएगा वो बनाएगा ये चीछ तो हमको बनाना होगा इसके लिए ये तो हो गया बेसिक बात इसकी यानि लंबाई चोडाई में आप ये चीछ समझ लीजिए कि 600 बैच-600 की एक सोफा की सीट होती है जितना बड़ा बनाना होता है 3 सीटर 2 सीटर या 4 सीटर तक अगर कहीं कहीं पर बनता है लेकिन बहुत कम ज्यादा तरह है वो 2 छीटर 3 सीटर और 1 छीटर यह 3 ही सबसे ज्यादा बनते हैं अब आते हैं इसका एलिवेशन में इसमें हम देखेंगे हमको सीट की जमीन से टोटल हाइट कितनी होनी चाहिए यह बेसिक नोलेज होना जाए क् हाइट हम बड़ा या घटा ज्यादा इसमें ना हम बड़ा सकते हैं ना ज्यादा कम कर सकते हैं क्योंकि ये बैठने के लिए एक जो सबसे सई हाइट होती है वो होती है इसकी साड़े चार सो यानि डेड फिट आप कोई भी चेर वगर है कि है वो कभी भी देख लीजी आपको हाइट है वो साड़े चार सो कम से कम मिलेगी वो चार सो मिलेगी ज्यादा से ज्यादा मिलेगी तो चार सो पिचेतर तक मिलेगी इससे ज्यादा हाइट वाली नहीं मिलेगी फिर जो मिलेगी तो वो किसी अलग काम के लिए या जो बार, स्टूल वगरा होती है वो अलग होती है, वो धाई फिट तक होती है, साड़े साथ सो तक, साथ सो तक वो अलग चीज है, लेकिन सोफा की है, वो अब देखें, इसमें आप देखेंगे, क्योंकि यह एलिवेशन हैं देखें, साड़े फोउम है, तो यह टोटल हो गया साड़े चार सो अब इसके बाद में चार सो की पीछे बैक है तो टोटल मिला के होगा शाड़े आट सो अब यह बैक है, यह डिजाईन के हिसाब से बैक हाइट भी हो सकती है, एक हजार तक भी होती है 1100 तक भी कई बार डिजाइन की साबसे चली जाती है तो वू हो सकती है लेकिन हमें ये जो बैक है ideal बैक है वो ये 800-6,5 तक जो नोर्मल इस तरह की डिजाइन होती है लगबाई उसमें 800-6,5 तक की बैक है वो नीचे ची लेके यहां तक उपर तक होती है अब इसमें एक तो हमें जब भी ढांचा बनाने जाएं तो यह चीज सोचें कि इसमें जो फोम लगेगा ना उसकी हमें जैसे इसमें आप देख रहे हैं यह वाला जो हिसा देख रहे हैं यह यह दोनों साइड में फोम का हिसा है तो यह यहां से हम सोफा है वो इतना इतना यह अंदर वाला देख रहे हैं लाइन इतना ही बनाएंगे यह इतना जब भी बनेगे पीछे की back और इसके बीच में इतना gap रहेगा इतना ही back में भी यहां तक back में भी यह कम बनेगा यह जहां से यह जुर रहा है, यह हिसा देखे, यह हिसा यहां पे एक अपनी पट्टी लग जाएगी, इतनी चोड़ी, ताकि यहां पे इसकुरु या बोल्ट जो भी लगाना है, तो यह यहां पे लग जाए, और यहां पे यह फोर्म आएगा, तो दोनों के बीच में पहले वूpping लगाना होगा ताकि यहां से केल a screw इसमें लगके यह इसके साथ में हो जाये इस बेस के साथ में यह तो फोम है यह वाला जो बेस है इसके साथ में यह फाली छोड़ देना है दोनों का फोम का जितना भी प्रिमोटा ही आएगा उसके इसाब से यह चीज इसकी होगी फिर जोडने के लिए है वो हमेशा जो इसका यह आप प्लान देखे एक बार क्योंकि यह नीचे का आप फोटो देखे यह नीचे का यह है यह पूरा यह गद्दी लेकिन यह यहां से इस तरह से एक चोरस फ्रेम वो फ्रेम बीच में से खाली होगी कभी भी पूरा है वो बहुत कम बनाते हैं क्योंकि वो सोफा एक तो बेल्ट बगरा लगाते हैं वो नहीं लगता है सीधी गद्दी रखते हैं तो थोड़ा हार्ड हो जाता है इसलिए वो काम करते नहीं है उसमें भी अगर उपर तो उपर से फोह महता हैं मैं कशने का कुछ होता नहीं है यह तो इसके भी साइड से अंदर से बोल्ट या इस्कूरु लगाते हैं और बोल्ट या इस्क्रू लगा देते हैं इस तरह से नीचे से खाली रहता और बेल्ट लगना होता है तो यह फ्रेम है ना यह फ्रेम अंदर से लगबग आम ज्यादा तर जो लेते हैं ना 100 से 120 ऐसे साइट छोड़के अंदर से ऐसे काटके यह फ्रेम बना लेते हैं यह खूला आती है वो वाली spring लगा देता है इसके बीच में हमें support देनी होती है हर एक seat के बार में यानि 600 के बार में एक support आएगी तो इसमें डो support आएगी तो support को हमेशा है वह ऐसे नीजे से ऐसे काट के बीच में से करें ताकि spring उपर नीचे अगर वो दबे तो ये वाली लकडी को टच ना हो उपर से वो hard ना हो जाए इसके लिए ये हमेशा ऐसे इस तरह से काट दी जाती हैं तो ये इसकी basic जानकारिया हैं और इसको हमेशा सोफा को बनाएं तो अलग-अलग ये ये अलग इसका handle दोनों अलग बनेगा नीचे का ये base अलग बनेगा ये जो foam है ये जिसको बनाना lining वो करेगा हमको ये एक दो तीन चार पार्ट में लगबग सोफा होता है यानि कई बार क्या है handle एक side में भी होता है तो वो तीन पार्ट हो जाएगा नहीं तो चार पार्ट हो जाएगा इसलिए ये अलग-लग पार्ट करके फिर जोडने होते हैं और हमेसा ये ध्यान रखें क्योंकि foam का यहां से घटाना है वो दोनों side में यहां से पहले खाली रहेगा बाद में foam आके वो touch होगा और जहां से ये जुडता है वह क्योंकि seat तो है वो 4500 हो गई हैंडल आप देखेंगे देखें पांच सो और डेड़ सो साड़े छे सो तो ये 4500 होती तो 200 और height इसकी ज्यादा हो गई तो हमेसा आप बैठके ये देखेंगे ना जब भी हम बैठते हैं हमारी जो कोहनी होती है ना वो कोहनी यहां से हम बैठे रखी जाएगी अगर इसको हैंडल को उपर कर देंगे तो फिर कोहनी ऐसे कंदा है वो उपर की तरफ जाएगा तो आराम से नहीं बैठ पाएंगे ये चीजे इसकी है तो हैंडल है वो seat से 200 ऊपर होनी चाहिए seat है वो 4500 होनी चाहिए और back है वो design के हिसाब से 800 से 1100 के बीच में होती है इसे ज्यादा height तो बहुत कम कोई अलग design बना दे तो अलग बात है बागी होती नहीं है लेकिन जो normal है वो 800 से 1000 के बीच में back होती है ये चीजे हमको पता होनी चाहिए और इसको joint करने का जो मैंने तरीक आपको बताया मुझे उमीद है आपको इसको अगर जब भ लोगों तक भी पूंचे तो आज की वीडियो में इतना ही आगे फिर मिलेंगे नई वीडियो में नई जानकर के साथ तब तक के लिए दीजिए इजाज़त धन्यवाद जैए